सब्सक्राइब किज़े टेक महात वीडियो चैनल को और बेल आइकन दबाईए ताकि आपको लिटेस वीडियो से पहले मिलता रहा है हे दोस्तो आज के इस वीडियो में बाते करेंगे लिनक्स के डिस्ट्यूबिशन के बारे में कितने तरह कलियोंस का डिस्ट्यूबिशन मार्केट में अविलेवल है उन सब के बारे में आज हम डिटल्स में बाते करेंगे दोस्तो मैं हूँ अर्विन महातो और आप देख रहे हैं टेक महातो वीडियो चैनल दोस्तो मैं आप लोगों के लिए 100 डे Linux System Administration Mastery Course डिजाइन किया हूँ जहां पर मैं आपको सिखाया हूँ किस तरह से एक Linux System Administrator Production Environment में काम करता है इसे मैं पूरा भर्चो लैब के मादन से आप लोगों को Basic से लेकर के Advanced Level तक ट्रेनिंग देने का कुस्स किया हूँ इस कोर्स के अंदर में RSCSA और RSC Red Hat Enterprise Linux 8 के उपर में आप लोगों को ट्रेनिंग दिया हूँ और इस कोर्स को खतम करने के बाद आप किस तरह से एक बहतर CV क्रेट करेंगे किस तरह से एक Portfolio क्रेट करेंगे किस तरह से आप जो है एक Strong LinkedIn Profile क्रेट करेंगे और एक करने के बाद किस तरह से LinkedIn का सर्च जो Features है जो टूल है उसका यूज करके बहतर सबहतर जॉब के लिए आप अपलाई करेंगे उसके बारे में हम इन डिटल्स में इस कोर्स में बाते करेंगे संग में दोस्तो जॉब के अलावा और तिन ऐसे अर्निंग सोर्स के वारे में बाते करेंगे अगर आप Linux का अच्छा का सा नौलेज गेन कर लेते हो तो आप जॉब के संग extra minimum 30,000 per month आप अर्न कर सकते हो ऐसे मैं तिन अर्निंग सोर्स बताऊंगा जिसका यूज मैक्सिमम लोग मैक्सिमम जो Linux सिस्टम एडिमिस्टेटर रहते हैं वो यूज करते हैं अपने अर्निंग को बुस्ट करने के लिए तो दोस्तो चलिए हम अपने कोर्स में आगे बढ़ते हैं आज के समय में बहुत सारे Linux का डिस्टिबूशन एविलेबल है क्योंकि Linux operating system एक open source है और इसको हर person हर company इसको require करता है और अपने उस यूज करने सारी से modify कर जाता है modify करके यह और दूसरों लोगों के लिए available करा देता है चलिए हम समझते हैं कौन-कौन सा जो है most popular Linux का distribution है तो चलिए हम चलते हैं अपने notes में यह जो मैं notes आप लोग के लिए design किया हूँ और इस notes को आप लोग download कर सकते हैं तो यहां पर देख पा रहे हैं मैं notes बनाया हूँ और इस notes को आप लोग डाउलोड कर लिए यहां पर और थार सम एक्स्ट्रा knowledge दिया हूँ जिस knowledge को आप जो है गें करके अच्छा कासा यहां पर अपना जो है knowledge को spill को बहा सकते हैं Linux distribution में सबसे जो पहला जो काभी popular distribution है वो है Red Hat, right? Red Hat is a billion dollar commercial Linux company that puts a lot of effort developing Linux. They have hundreds of Linux specialists and are known for their excellent support. They give their product away for free. While Red Hat Enterprise Linux is well tested before release and support for seven years after release. Fedora is a distro with faster update but without support. देखिए Linux का जो base principle है कोई भी व्यक्ति इसको commercialize नहीं कर सकता है यहीं कि पैसा देकर software को नहीं बेश सकता है और ऐसा कोई करता है तो उसे free में जो है लोग के लिए उपलत कराना पड़ेगा तो Red Hat ने क्या किया कि एक operating system बनाया तरफकर Fedora. Fedora को market में free में छोड़ता है और उसी का एक जुज़रा बर्जन है Red Hat Enterprise Linux यहाँ पर उपके करता है अपने जो team है उस team के मादन से उसको effort दे करके काफी strong बनाता है और इसे enterprise level का जो है इसके अंदर में security और बहुत सारे जो feature इस software का इस operating system का उपराइज ने लेते हैं इसका जो support देते हैं उस support का वो subscription चार्ज करते हैं तो आने बाले वीडियो में मैं बताऊंगा कि Red Hat जो ही enterprise Linux support के लिए yearly कितने रूपिया चार्ज करते हैं इस वीडियो में आप लोगों का आने वाले वीडियो में तीर होने वाला है Canonical started sending out free compact disk with Ubuntu Linux in 2004 and quickly become popular from for home user switching from Microsoft Windows. Canonical wants Ubuntu to be an easy to use graphical Linux desktop without need to ever see a command line. Of course, they also wants to make a profit by selling support for Ubuntu. Ubuntu क्या है एक दूसरा जो है popular operating system है और Ubuntu basically जो start हुआ था जब भूत पहले की बात है कि हम लोग जब नया नया से जब लिनक्स सुरू किये थे तो उस समय क्या होता था था कि हम लोग को Linux Ubuntu का जो है वेबसें जाते थे और अपना detail जालते थे तो हमारे भर में एक Ubuntu का CD आता उस समय में कोई ISO file या something intense download करने का कोई facility नहीं था CD के मादधम से operating system को install करना पता था सो यहां पर आमको उस समय CD मिला करता था और Ubuntu का जो में परपस था जो इसका जो founder company है जो creator company है इनका में परपस था कि जो जितना desktop है जितना laptop है उस समय के ग्राफिकल जो इंटरफेस है उस सब चीज को फेसलिटी को प्रवाइड किया जाए और इसको easy to use किया जाए जो वेक्ति कमांड लाइन से डरते हैं उसको जो है यहां से जो है कमांड लाइन ना दिखाई दे और उसको जो फुर्ड ग्राफिकल इंटरफेस मिले हमारे जो निक्स्ट जो पॉपूलर जो अपरेटिंग सिस्टम है वो है देबियन देबियन भी एक काफी मुच्ट पॉपूलर अपरेटिंग सिस्टम है लीनेस में देर इस नो कमपनी बहाइं देब इस तीड देर आर लिनुक्स डिस्टिबुशन इट अलसो दे बेसिस ओफ एबरी रिलीज अब अब रूबंटू देबियान कम्स इन थ्री वर्जन स्टेबल टेस्टिंग एन अनिस्टेबल एबरी डेबियान रिलीज नेम आपड़ दा करेक्टर इन दा वुविवय स्टोरी देखे देबियान सेने भी को पैंनेगद करें लेकिन बहुं सारे ओपर हैं जो जैसे की सें टो बटर्पाइस Linux scientific Linux based on the Red Hat Enterprise Linux and share the many of these principal directories and system administration techniques यह सब जितना जो open a system है यह Red Hat के तरह है और यह लोग आपस में अपना जो है कुछ techniques वेगारा होता है कुछ system administration technique होगार आपस में share करते हैं इसके अलाबा Linux means edu ubuntu many other ubuntu सब्सक्राइब देखता हूं अपना एक पीचर से और उस फीचर से उस हर जो है इसका यूसेज हो रहा है आपको बहुत सारे यहां पर लिनुस का फ्लेवर मिल जाएगा लेकिन मैं अभी जो देखता हूं प्रोडक्शन इभार्मेंट में कि अधिकतर जो है यूज हो रहा है रेड है और यूज होता है सेंट वेस और यूज होता है उबंतु तो इन तीनों के उपर में मैं आप लोगों को ट्रेनिंग दूंगा था हमारे साथ बने रहिए और मिलते हैं नेक्स्ट और एक साइन दोस्तों मैं अर्विन महातो फाउंडर एंड टीचर अब टेक महातो कांप्योड एक अडमी साइनिंग आफ